Redmi Note 7 के लॉन्च इवेंट में सारा का सारा लाइमलाइट ले गया Redmi Note 7 Pro। लोग इतना खुश थे Redmi Note 7 Pro के इंडिया में लॉन्च होने से कि वो ये सोचना ही भूल गए कि क्यों Redmi Note 7 में आपको 48 मेगापिक्सल के Samsung GM1 sensor की जगह मिलता है सिर्फ 12 मेगापिक्सल का कैमरा। ऑल्सो क्यों ये फोन्स आए हैं इन तीन अलग अलग कलर्स में, ना कि उन कलर्स में जिनके साथ ये चाइना में लॉन्च हुए थे। सो ऐसा क्यों किया Redmi ने, यही जानेंगे हम आज के वीडियो में। जहां तक मुझे लगता है तो ऐसा इसलिए किया Redmi ने क्योंकि Redmi Note 7 के चाइनीज वर्जन में Samsung का GM1 sensor use हो रहा है एंड खबरें आ रही थी कि Redmi और Samsung के बीच में टसल चल रही थी एज Samsung अपने GM1 sensor के सॉफ्टवेयर बग्स फिक्स कर कर नहीं दे रहा था Redmi को, क्योंकि उसका अपना फोन Samsung M30 India में Redmi Note 7 से एक ही दिन पहले लॉन्च होने वाला था एंड Samsung पूरे मजे ले रहा था Redmi के। एंड इसी से तंग आकर शायद Redmi ने ये डिसीजन लिया है, क्योंकि अगर आप Redmi Note 7 के प्रमोशनल वीडियोस देखेंगे 10 से 15 दिन पहले के, तो उसमें उन्होंने MI fans को जो Redmi Note 7 दिखाया था उसमें 48 मेगापिक्सल का कैमरा था और वो सारे फोन्स थे Indian version of the Redmi Note 7 जो देखे जा सकते हैं इन नए तीन कलर्स के साथ। एंड बैक कलर्स की बात करें तो जहां Redmi Note 7 के चाइनीज वर्जन में आपको वही ग्रेडियंट बैक्स मिलते हैं, वहीं इंडिया में सॉलिड बैक कलर्स दिए गए हैं। अब ऐसा क्यों? अब एक रीजन ये है कि इंडिया में दोनों Redmi Note 7 and Note 7 Pro एक साथ लॉन्च हुए हैं, सो Redmi थोड़ा डिफरेंशिएशन चाहती थी अपने दोनों ही फोन्स में। एंड दूसरा ये भी रीजन हो सकता है कि सॉलिड बैक कलर्स थोड़े कॉस्ट इफेक्टिव हों। बहरहाल रीजन जो भी हो, अब बैक में 48 मेगापिक्सल कैमरा की कमी से Redmi Note 7 के इंडियन वर्जन की शाइन में कुछ कमी तो जरूर आई है, लेकिन इसके बावजूद भी 10,000 रुपीस से कम में Redmi Note 7 ही सबसे बेहतरीन वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करता है आपको। अब अगर इन रूमर्स में सच्चाई है तो क्या ये फेयर प्रैक्टिस है सैमसंग की तरफ से? एंड क्या 48 मेगापिक्सल का Samsung GM1 sensor miss करेंगे आप Redmi Note 7 में? हमें जरूर बताइएगा in the comments box below. And आपके हिसाब से कौन सा फोन ज्यादा better value for money provide करता है, Redmi Note 7 या Note 7 Pro? हमें यह भी जरूर बताइएगा in the comments box below. और इसी के साथ हम आज का ये वीडियो समाप्त करते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ on your social media profiles. आप जब भी हमारा एक वीडियो शेयर करते हैं तो हमारे वीडियो के लिए व्यूज और हमारे चैनल के लिए सपोर्ट हमें दोनों मिलता है। So please do share our videos with your friends on your social media profiles and do subscribe to our channel if you want to watch more such videos. And अगर आप चाहते हैं कि हमारे नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले अपने मोबाइल्स पर मिले तो जो सब्सक्राइब बटन के साथ में एक बेल आइकन है उसे प्लीज दबा दीजिए। और हम मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। Take care.